तो बेसिकली vector के इस नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ना 3D vectors के बारे में पढ़ते हैं। तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे एक right handed Cartesian coordinate system दिया हुआ है। राइट हैंडेड का मतलब ये होता है कि जो z है वो हमारे पेपर से बाहर आ रहा है, और अगर मैं left handed Cartesian coordinate system लेता तो उसमें जो z होता वो इनसाइड पेपर होता। अगर मैं ये right handed Cartesian coordinate system को देखूँ ना, तो तुम ये देख रहे होगे कि जो हमारे पास एक्स एक्सिस है, ठीक है, वाई एक्सिस है और जेड एक्सिस है, इसके अलॉन्ग यूनिट Vectors दे रखे हैं। और जो तीन यूनिट Vectors हम लोग पढ़ते हैं वो क्या होता है, आई कैप, जे कैप और के कैप। तो बेसिकली जो आई, जे और के कैप है, इसको हम लोग orthogonal triad of unit vector बोलते हैं, या फिर इनको हम बेस vector भी बोलते हैं। तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। जो आई कैप होगा वो एक्स के अलोंग डायरेक्शन बताएगा, जो जे कैप है वो वाई के अलोंग डायरेक्शन बताएगा, और जो के कैप है वो जी के अलोंग डायरेक्शन बताएगा। जो यूनिट vector का मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा वन होता है। तो बस फिर आई कैप का अगर मैं मैग्नीट्यूड लूँगा या फिर जे कैप का मैग्नीट्यूड लूँगा या फिर के कैप का मैग्नीट्यूड लूँगा तो वो हमेशा वन होगा। तो जो नेक्स्ट है हमारे पास टॉपिक वो क्या है, resolution of vector in three D. तो हम 3D में रेजोल्यूशन करके देखेंगे। उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं छोटी सी। तो इसको पढ़ने से पहले हम क्या चीज़ करेंगे, देखो हमारे पास ना ये 3D axis है, तो हमारे पास एक्स, वाई और जेड जो है एक्सिस गिवन है, और जो हमारा vector पी है वो इन तीनों एक्सिस में है। वो 3D में कैसे रेजोल्यूट करेंगे, सबसे पहले हमें एंगल्स पता होने चाहिए। तो एक्स एक्सिस के साथ जो हमारा vector पी है एंगल बना रहा है वो है अल्फ़ा, जो वाई एक्सिस के साथ ही एंगल बना रहा है वो है बीटा, और जो जेड एक्सिस के साथ ही एंगल बना रहा है वो है गामा। अब एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है अल्फा, वाई एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है बीटा, और जेड एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है गामा। तो अब बेसिकली जो इसके पीछे मैथ्स है उसको करते हैं। सिंपल सी चीज़ें हैं। सपोज करो हमारे पास ये ए vector है, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे। जो डायगोनल है हमारे पास पैरेललोपाइप का, जो इंटरसेप्ट है एक्स एक्सिस के अलोंग वो है हमारे पास ए एक्स vector, जो वाई के अलोंग है वो है ए वाई, और जो z के अलोंग है वो है ए जी। तो अब ध्यान से देखना है हमने इसमें कि हमारे पास जो ये तीनों के तीनों जो इंटरसेप्ट है, ए एक्स, इसकी ऑब्वियस ही बात है डायरेक्शन को हम आई कैप से डिनोट करेंगे, जो हमारे पास ए वाई है उसकी डायरेक्शन को हम जे कैप से डिनोट करेंगे, और जो z है हमारे पास ए जी है उसकी डायरेक्शन को हम लोग के कैप से डिनोट करेंगे। तो अगर मैं हमारी ट्रायंगल देखूं, कौन सी वाली triangle, O T P triangle. O T P triangle हमारे पास जो है वो ये वाली ट्रायंगल है। अगर मैं इस ओ टी पी ट्रायंगल को देखूं जो कि हमारे 3D axis में है, तो इस ओ टी पी ट्रायंगल में अगर मैं ट्रायंगल लॉ लगाऊं तो तुम खुद देख सकते हो ना कि हमारे पास क्या है कि ओ पी जो है, यानी कि जो हमारा ए vector है वो एक्चुअली में ऑपोजिट मैनर में एक्ट कर रहा है। जो हमारा वाई एक्सिस है वो इस लाइन को रिप्रेजेंट करेगा ना टी पी को। तो ये देखो ये वाला जो है हमारे पास, ये दोनों क्या है सेम ऑर्डर में है। देखो ओ टी और टी पी ये सेम ऑर्डर में है, लेकिन जो ओ पी है वो हमारे पास इस ट्रायंगल को क्लोज कर रहा है और ऑपोजिट ऑर्डर में है, तो हम ट्रायंगल लॉ लगा सकते हैं इसमें। तो ट्रायंगल लॉ क्या कहता है कि ओपी vector जो होगा वो OT vector plus TP vector होगा। वैसे हम लोग अगर बात करें पैरेललोग्राम की, कौन से पैरेललोग्राम की, ओ क्यू आर टी। अब ध्यान से देखना कौन से पैरेललोग्राम की बात कर रहा हूँ, ओ क्यू आर टी। तो बेसिकली मेरे पास है ओ क्यू आर टी, ये जो नीचे पैरेललोग्राम बन रहा है मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अगर मैं इस पैरेललोग्राम की बात करूँ तो जो मेरे पास ओ टी है, यानी कि इस पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है ओ टी, वो रिजल्ट होगा। कौन से दो vector का रिजल्ट होगा हमारे पास, ओ क्यू और ओ आर का। ठीक है, इन सबको जो vector का नाम है ना, A vector, A Y, A X और ए जी, ये मैं बाद में दूंगा। तो अब देखो तुम जरा ध्यान से, अगर मैंने ट्रायंगल देखी थी ओ टी पी, तो ट्रायंगल के अकॉर्डिंग क्या था हमारे पास, जो ओ पी था वो ओ टी vector और टी पी vector के बराबर है, लेकिन जो ओ टी vector है वो तो O R plus O Q vector है ना। तो अगर मैं इसको पुट करूं ऊपर वाले इक्वेशन में तो हमारे पास क्या हो जाएगा, जो ओ पी vector है हमारे पास वो O R plus O Q plus T P vector के बराबर हो जाएगा। लेकिन हमें ये पता है कि जो टी पी है वो ओ एस के इक्वल है। ध्यान से देखो ना डायग्राम में, जो हमारे पास टी पी है, ये जो vector है टी पी vector, ये किसके बराबर है, ओ एस के बराबर है। हमारे वाई एक्सिस में जो vector है ना ए वाई, उसके बराबर है। तो मैं टी पी की जगह क्या लिख सकता हूँ, ओ एस लिख सकता हूँ ना। अगर मैं टी पी की जगह ओ एस लिख दूँ, अब देखो मैं सारे vector के नाम लिख दूँ। अब मुझे पता है ओ पी जो था वो ए vector था। जो ओ आर है हमारे पास, ध्यान से देख लो डायग्राम में, जो ओ आर है हमारे पास वो क्या है, वो ए जी है। जो हमारे पास ओ क्यू है, ध्यान से देख लो, ओ क्यू जो है वो ए एक्स है, और जो हमारे पास ओ एस vector है वो हमारे पास ए वाई है। तो मैं ये बोल सकता हूँ ना कि हमारा जो ए vector है वो किसके सम के बराबर होगा, A X vector plus A Y vector plus A Z vector. ठीक है, अब अगर मैं vector को रिप्रेजेंट करूँ, vector के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है मैग्नीट्यूड और एक होता है डायरेक्शन। तो मैं ए एक्स को कैसे लिख सकता हूँ, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. तो मैं vector को 3D में ऐसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ठीक है, अब जैसा कि मैंने बताया था, जो हमारे पास पहले डायग्राम किया था, सबसे पहले डायग्राम, अल्फा बीटा और गामा जो है वो एंगल हैं। किसके बीच के एंगल हैं वो हमारे पास, हमारे ए vector का एंगल एक्स एक्सिस के साथ, हमारे ए vector का एंगल वाई एक्सिस के साथ और हमारे ए vector का एंगल जेड एक्सिस के साथ। तो अगर मैं वही ट्रायंगल लगाऊं हमारे पास कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा, तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज से हमारे पास क्या आ जाएगा, ये तीन वैल्यूज़ आ जाएंगी। जो ए एक्स है हमारे पास वो ए कॉस अल्फा के इक्वल आ जाएगा, जो ए वाई है हमारे पास वो ए कॉस बीटा के इक्वल आ जाएगा, और जो ए जी है हमारे पास वो ए कॉस गामा के इक्वल आ जाएगा। तो अब मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector की बात करते हैं। ठीक है, अगर मैं ट्रायंगल की बात करूं, कौन से वाली ट्रायंगल की बात करूं, हमारी जो ओ टी पी ट्रायंगल थी, जो सबसे पहले हमने ट्रायंगल ली थी, देखो ना ये हमारे पास सपोज करो ओ है, ये पी है और ये टी है।
ठीक है, अब ये एंगल 90 डिग्री था तो ऑब्वियस ही बात है मैं इसमें राइट एंगल ट्रायंगल अगर ये है तो मैं इसमें पाइथागोरस लगा सकता हूँ। तो मेरे पास क्या हो जाएगा, जो ओ पी का स्क्वायर है वो किसके इक्वल हो जाएगा हमारे पास, O T plus T P का स्क्वायर। तो यही तो किया है मैंने यहाँ पे, मैंने पाइथागोरस पुट की, लेकिन मुझे ये पता है कि मेरे पास जो ओ टी है, जो हमने सबसे पहले पैरेललोग्राम लॉ पढ़ा था ना, उससे क्या आ गया था कि जो ओ टी है हमारे पास वो O R plus O Q के बराबर है। ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ इसको, मैं दूसरे वाले जो मेरी ट्रायंगल है नीचे, नीचे कौन सी ट्रायंगल है मेरे पास, ओ क्यू टी। अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूँ तो जो मेरे पास हाइपोटेन्यूज़ है, ठीक है, हमारे पास जो हाइपोटेन्यूज़ है यानी कि मेरे पास ओ टी जो था वो हाइपोटेन्यूज़ था, ये वाली साइड जो है वो हाइपोटेन्यूज़ है जिसको मैं अलग कलर से मार्क कर रहा हूँ, ये वाली साइड जो है हाइपोटेन्यूज़ है मेरे पास। तो अगर ये हाइपोटेन्यूज़ है हमारे इस ट्रायंगल में तो ये किसके बराबर होगी, ओ क्यू का स्क्वायर और हमारे पास क्यू टी का स्क्वायर। ठीक है, तो यही लिखा मैंने यहाँ पे, ओ क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू टी का स्क्वायर। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा ना, ये फॉर्मूला लर्न करना है तुमने कि जो मेरे पास ए स्क्वायर है यानी कि हमारे जो ए vector के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है वो A X square plus A Y square plus A Z square हो जाएगा। और हमारे पास जो फॉर्मूला आ जाएगा वो क्या है, A is equal to root of A X square plus A Y square plus A Z square. तो ये हमारे पास मैग्नीट्यूड निकालने का फॉर्मूला है अगर तुम्हें vector दे रखा है थ्री डायमेंशन में। तो ये फॉर्मूला हमने लर्न करना है। vector की 3D resolution में यही चीज़ें हमने पढ़नी थी। इसकी जो ये डेरिवेशन है, पर्टिकुलर डेरिवेशन, ये पेपर में नहीं आती है, बट हमें रिजल्ट पता होना चाहिए। मैंने ये बता दिया कि रिजल्ट कहाँ से आएगा।